पनकी के आवास विकास सत्यम विहार कल्याणपुर में रहने वाले रविशंकर शुक्ला बिजली विभाग में ठेकेदार के पद पर कार्य करते हैं। बुधवार शाम को घर के बाहर खड़े थे। जब वो घर के अंदर जाने लगे तो दो बाइक सवार चार बदमाशों ने ठेकेदार पर अचानक फायरिंग कर दी, जिसमें वो बाल बाल बच गए। क्षेत्र में फायरिंग होने की घटना से पूरे इलाके में दहशत का माहौल बन गया। पीड़िता ने घटना की सूचना कंट्रोल रूम राजेश पांडे, थाना प्रभारी सतीश कुमार सिंह मौके पर पहुंचे और मामले में राजेश पांडे ने बताया कि घटनास्थल पर लगे सीसीटीवी कैमरे में मामला है जो हो गया है। फुटेज के आधार पर बदमाशों की तलाश की जा रही है।
ये रवि शुक्ला जी हैं, जिनका आवास विकास में आवास है थाना कल्याणपुर के अंतर्गत, और उनके आवास पे आठ बज के पचास मिनट पर दो बाइक में दो दो लोग सवार थे और एक बाइक से एक व्यक्ति उतरा और उसने दोनों हाथों में तमंचे से इनके घर की तरफ फायर किया है, जो सीसीटीवी फुटेज में पूरी घटना कैद है।
पीड़ित के माने तो उनका कहना है कि कमलेश दिवाकर पूर्व विधायक उन्होंने ये हमला करवाया है।
उनके द्वारा जो भी तहरीर दी जाएगी और सीसीटीवी फुटेज और अन्य साक्ष्यों के आधार पर इस घटना को जांचा और आगे देखा जाएगा।
कल्याणपुर पनकी से संवाददाता शिवा सैनी की रिपोर्ट, SAMACHar INDIA NEWS पनकी।